कानपुर में उस समय हड़कंप मच गया जब लैम्बोर्गिनी कार देखने व उसके साथ सेल्फी लेने के लिए लोगों की होड़ मच गई, जिससे कि सड़क पर भीड़ उमड़ने से जाम लग गया। सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने तत्काल प्रभाव से कार को जब्त कर लिया और ड्राइवर को पूछताछ के लिए चौकी ले आई। पुलिस ने जांच की तो पता चला कि होंडा सिविक को मॉडिफाई कर यह गाड़ी बनाई गई है, जो कि गैरकानूनी है। ड्राइवर से पूछताछ करने पर उसने बताया कि गाड़ी हमीरपुर जिले के भरवा सुमेरपुर निवासी नितिन गुप्ता की है। पुलिस ने पूछताछ के लिए कार मालिक को बुलाया है। बताया जा रहा है कि कई महीनों तक इस गाड़ी के मॉडिफिकेशन का काम हुआ है। मॉडिफिकेशन में कितना खर्चा हुआ है इस बारे में मालिक ही बता पाएगा। ड्राइवर ने बताया कि अक्टूबर में यह गाड़ी मॉडिफाई हुई थी। गाड़ी कानपुर में काम करवाने के लिए आई थी। कार मैकेनिक ईशान के नमक फैक्ट्री स्थित गैराज के बाहर गाड़ी खड़ी की गई थी। तभी लोगों की सेल्फी खिंचवाने के चक्कर में इतनी भीड़ लग गई और लोगों ने सड़क जाम कर दी। ऑटो एक्सपर्ट का कहना है कि आर टी ओ के रजिस्टर्ड गाड़ी को पूरी तरह मॉडिफाई करना गैरकानूनी है। लैम्बोर्गिनी कंपनी की इंडिया में सबसे कम कीमत की कार सात करोड़ रुपए की आती है। हालांकि पुलिस गाड़ी को लेकर पता लगाने में लगी हुई है कि आखिर गाड़ी चोरी की तो नहीं है।
ये कौन सी गाड़ी है ये?
बैटरी वाले को,
होंडा सिविक है,
इसको फरारी की तरह
विकलांग वाले
मॉडिफाई कराई गई है।
मॉडिफाई कराया। किसकी गाड़ी है ये?
नितिन नितिन की भरोसे मेरे नितिन गुप्ता, नितिन गुप्ता भरोसे मेरे में।
कहाँ रहते हैं ये? भरुआ सुमेरपुर में रहते हैं। वहाँ कब लाए थे गाड़ी आप?
वहाँ पे अक्टूबर में आई थी,
अजय
वहाँ से यहाँ कब लाए कानपुर?
अभी आज ही आई है दो बजे।
किस लिए आए?
गाड़ी गाड़ी में काम करवाना था,
अच्छा, तो यहाँ पर कैसे खड़ी थी?
इसलिए काम करवाना ना, काम नहीं हुआ इसलिए खड़ी थी।
किससे करवा रहे थे काम?
ये शांत है।
वो कहाँ रहते हैं?
हम
वो कहाँ रहते हैं ईशान जी से काम करा रहे थे?
जो वही ना गाड़ी पूछा थी,
वो ये कानपुर में,
किस जगह?
होंडा सिविक गाड़ी है, वो मॉडिफाइड
वो हमको पता नहीं है
नहीं
करवा दी है, लेम्बोर्गिनी बता
भैया, हम दुकान जानते हैं,
नहीं, जिससे काम करा रहे थे वो कहाँ पे हैं?
बना के।
वही दुकान में है,
जहाँ पर गाड़ी खड़ी है वहीं दुकान है उनकी, तो वो कहाँ है?
वही दुकान में है। हाँ
लेम्बोर्गिनी गाड़ी नहीं आती है
वो कहाँ है?
वही दुकान में है।
महंगी वाली।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।